क्या होगा सिंह राशि का? अब सिंह राशि के स्वामी तो सूर्य हैं और सूर्य की और शनि की तो शत्रुता है और शनिदेव पूरी कोशिश भी कर रहे हैं आपको नुकसान पहुंचाने की। शनिदेव का पूरा प्रयास है। पिछले तीन साल भी उन्होंने आपको बड़ा परेशान किया। 24 जनवरी 2020 को शनिदेव रोग, चोट, शत्रु, बाधा, पुलिस, केस, मुकदमा, धन की हानि, कर्जा, अपयश इस घर के अंदर गोचर कर रहे थे, जहां आपको 10 नंबर लिखा दिखाई दे रहा है और जहां 5 नंबर लिखा है ये आपकी राशि है सिंह। अब सूर्य की और शनि की तो शत्रुता है। अब ऐसी स्थिति में जो फल हैं उसमें कमी आ जाती है। ऐसी स्थिति में इन्होंने पीछे भी आपको दुखी किया और अभी भी आपके लिए कोई बहुत अच्छे नहीं चल रहे हैं। अब उसका कारण मैं आपको समझा देता हूं। शनिदेव अभी वर्तमान में कुंभ राशि में है, आपको यहां दिखाई भी दे रहे होंगे Kundli में बैठे हुए, और कुंभ राशि में मार्गी होकर के अब 4 नवंबर से अपना फल देना शुरू कर देंगे। पर इनकी दृष्टि कहां जा रही है? सिंह राशि पर सप्तम, यानी कि आपकी राशि पर पड़ रही है, तो आपके मान सम्मान के लिए अच्छे नहीं है, आपके मानसिक तनाव के लिए तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। पर क्योंकि सीधे चलेंगे तो ये अच्छी बात है। जब कोई ग्रह उल्टा चलता है तो वो अपना फल और धीमा कर देता है, क्योंकि उसकी चाल टूट जाती है। आप खुद उल्टे कदम चल के देखिए एक बार, तो आप कैसा महसूस करेंगे। अब ये तो शनि है, अब ये उल्टा चलेगा तो आपको कैसा फल देगा, सोच करके देखिए। तो अभी तक तो ये उल्टे हैं 4 नवंबर तक, और फिर सीधे हो जाएंगे। ये वैसे भी ढाई साल में एक राशि से परिवर्तन करते हैं, 30 साल इनको लगते हैं पूरा ब्रह्मांड का चक्कर लगाने में। तो दोस्तों आज मैं विशेष रूप से आपको यही फल बताने के लिए आपके बीच में उपस्थित हुआ हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा सुनना, अंत तक सुनना, आपको बहुत कुछ सीखने को समझने को मिलेगा। और ज्योतिष एक प्रॉपर विज्ञान है, ग्रहों पर आधारित, इसमें किंतु परंतु नहीं है। सबसे पहले तो ये समझ लीजिए, थोड़ा सा पास्ट में जाइए, शनि की हिस्ट्री को समझना पड़ेगा। ये अध्ययन करिए कि शनि जो है न्यायमूर्ति हैं, हमारे हमें कर्मों का फल देते हैं। हम जैसा कर्म करते हैं वैसा भोगते हैं, ये सत्य है। अच्छे कर्म करेंगे तो अच्छा फल प्राप्त होगा, बुरे कर्म करेंगे तो बुरा फल प्राप्त होगा। तो कर्म की जो सजा होती है शुभ व अशुभ रूप में प्राप्त होती है। बहुत सारे लोग बड़ी बड़ी गाड़ियां खरीदते हैं, बंगले खरीदते हैं। मेरा ये मानना इतना सब खरीद खरीद करके वो एक तरीके से दुखों को खरीद रहे होते हैं, दुखों को संचित कर रहे होते हैं। मित्रों, सिंह राशि शनि दुख के, विपत्ति के, धैर्य के, पीड़ा के, रोग के, आयु के, मृत्यु के, इन सब चीजों के कारक होते हैं। अब यहां पर ये मार्केश भी हैं, क्योंकि ये सप्तम भाव है, ये मार्केश होता है।
अब ऐसे में सीधे चलेंगे तो इन सब कष्ट से बाहर निकालेंगे, सुकून देंगे, पर फिर भी आपके परिवार में, घर में मृत तुल्य कष्ट का जो साया है वो एक बना हुआ है। सिंह राशि वालों को ध्यान रखना चाहिए, अगर कोई घर का सदस्य गंभीर बीमारी से यदि जूझ रहा है तो। इसी प्रकार से मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि एक शश नाम का महापुरुष राजयोग बना हुआ है। अब इस शश राजयोग पार्टनर के घर में बनाए, अब वो पार्टनर आपका व्यापारिक भी हो सकता है, वो पार्टनर आपका लव लाइफ का भी हो सकता है, वो पार्टनर आपका जीवन साथी भी हो सकता है। तो इनके माध्यम से आपको कुछ सहयोग सपोर्ट आगे भविष्य में मिलता हुआ नजर आ रहा है। इनके द्वारा आपका कोई काम आगे भविष्य में सिद्ध होता हुआ नजर आ रहा है। इसलिए थोड़ा सा आपको यहाँ पर अगर इनके द्वारा कोई लाभ लेना है तो आप बिल्कुल प्लानिंग करना शुरू कर सकते हैं। अगर आपकी जन्म पत्रिका में शनि मजबूत स्थिति में है और शनि मार्गी भी हो रहे हैं, शश राजयोग बना रहे हैं, या आपके बाय बर्थ शनि यहीं कुंभ राशि में बैठे हैं, आपके लिए अच्छा रहेगा। पर एक बात मैं आपको भी बोल देता हूँ पूरा आत्मविश्वास के साथ में कि ये जो अगले लगभग 18 महीने रहने वाले हैं, ये शनि कुंभ राशि में रहते हैं, शरीर को देखते हैं तो तनाव तो देते हैं, आपको तनाव से मुक्त नहीं होने देंगे। मानसिक तनाव आपके जीवन में बराबर बना रहेगा, ऐसा आपकी Kundli कहती है। इसलिए इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना होगा। इसी प्रकार से अगर आप न्यायमूर्ति हैं, आप जुडिशरी का काम करते हैं यानी कि, या आप वकालत में हैं, या आप सरकारी वकील हैं, किसी भी रूप में आप न्याय से जुड़े हुए हैं, आपको बहुत अच्छे फल मिलेंगे। अब मैं विशेष रूप से बात करना चाहता हूं उन लोगों के लिए जो दो नंबर का काम करते हैं, जो शॉर्टकट से पैसा कमाने में विश्वास रखते हैं, या जो लोग सट्टा बाजार उनका काम है ऐसा, मतलब लोभ लालच का, जुए सट्टे लॉटरी का, तो ऐसे लोगों को यहाँ पर विशेष लाभ अवश्य प्राप्त होगा, ये मैं कहना चाहता हूँ। इसके अलावा जो लोग तिल का, तेल का, लोहे का, उड़द की दाल का, ऑयल का और विशेष रूप से जो लुब्रिकेशन का काम होता है उससे रिलेटेड, या फिर जो लोग खनिज का काम करते हैं, कोयले का काम करते हैं, ऐसे जातकों के लिए शनिदेव विशेष रूप से शुभ फल प्रदान करेंगे। अगर आप अधीनस्थ कर्मचारी हैं तो आपके लिए अच्छा लाभ प्राप्त होगा। आप मजदूर वर्ग से ताल्लुकात रखते हैं तो आपको लाभ प्राप्त होगा, पर प्राप्त होगा पर मानसिक रूप से अशांति रहेगी, यानी कि मन से प्रसन्न नहीं रहोगे, ये मैं आपसे कह देना चाहता हूं। बहुत सारे लोगों के पास पैसा बहुत आ रहा होता है पर वो मन से बहुत पीड़ित होते हैं। ऐसा ही ग्रह योग यहाँ आपके बनता हुआ नजर आ रहा है।
अब यहाँ पर शनि की जो दृष्टि है वो पिता के घर में है, मेष राशि पर है, एक नंबर पर। तो ऐसी स्थिति में पिता के साथ यहाँ पर जो मतभेद हैं वो बढ़ सकते हैं, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। पर गुरुदेव वहाँ बैठे हैं तो मई 2024 तक तो गुरुदेव आपको संभाल लेंगे, उसके बाद शनि आपको बुरा फल देंगे। और शनि के पड़ोसी अब राहु बन चुके हैं, क्योंकि 11 नंबर में शनि है और 12 नंबर में राहु है, तो बिल्कुल दोनों आगे पीछे राशियों में चल रहे हैं। समझ लीजिए दो गाड़ी चल रही हैं, एक आगे चल रही है, एक गाड़ी पीछे चल रही है। तो राहु की पीछे है, शनि की आगे है। अब ऐसी स्थिति में राहु जो हैं वो शनि की ही तो छाया है, तो थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान अवश्य रखना पड़ेगा, अलर्ट होकर काम करना पड़ेगा, क्योंकि 12 नंबर की राशि के अंदर राहु ग्रह का गोचर आपको दिखाई दे रहा होगा। इसलिए मैंने आपसे कहा कि अभी 18 महीने आपके लिए तनावपूर्ण तो रहेंगे। हाँ, अगर आपको प्रॉपर्टी से रिलेटेड लेन देन करना है, ज़मीन जायदाद से रिलेटेड करना है, वाहन सुख से आपके लिए बहुत अच्छा है, प्रॉपर्टी इत्यादि से आपको बहुत बखूबी लाभ प्राप्त होगा, इच्छाओं की पूर्ति होगी, मनवांछित इच्छाओं की पूर्ति होगी, ग्रहों का शुभ आशीष आपके साथ पूर्ण रूप से रहेगा, ऐसा आपकी पत्री कहती है। इसमें किसी प्रकार का कोई भी किंतु परंतु और दो मत नहीं है, ये मैं आपको पूर्ण रूप से आश्वस्त कर देना चाहता हूँ। तो कहने का ये मतलब हुआ कि आपके जो ग्रह हैं, आपके जो गोचर हैं, वो आपके लिए अच्छे तो हैं, पर अच्छे के साथ साथ में आपके लिए तनाव भी वो लेकर के आ रहे हैं, ऐसा शनि का ग्रह गोचर दिखाई पड़ता है। दोस्तों, ये है प्रॉपर Astrology, एक विज्ञान, बस समझने की ज़रूरत है। अगर समझ लोगे तो वैज्ञानिक आधार पर बता सकते हो, नहीं तो फिर इधर की उधर, उधर की इधर, ऐसा करने वाला भाव मन में उत्पन्न हो जाता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। एक बार पुनः आगामी कार्यक्रम में आपके बीच में उपस्थित हूँगा एक नई वीडियो लेकर के। तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहता हूँ। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए।